असलालेकुम डियर स्टुडेंस माइनेम सुमेर मेमन आज हम क्लास टू का फर्स्ट यूनिट कंप्यूटर राउंड अस पेज नमबर फाइब जिसमें लिखा हुआ है के कंप्यूटर को डिफाइन करें कंप्यूटर क्या है ठीक है पेज नमबर हम ओपिन करेंगे 6 पेज नमबर 6 में आप देखें के डेफिनेशन लिखी हुए के वाट इस कंप्यूटर कंप्यूटर की मदद से हम बहुत से काम कर सकते हैं यू के जैसे के वाच तक काटून्स काटून्स देख सकते हैं ड्राइंग पैंट कोई पी चीज ड्राइंग बना सकते हैं मीजिक सुन सकते हैं लिसनिंग बात कर सकते हैं मेथा मेडिक्स कल प्रोबलम जैसे के टू पिलस टू फॉर इस तरह बहुत सी एक्टिविटीज हम क इसमें computer का और इंसान का different बताना है जैसे कि computer is first point is very fast in doing calculation computer तेजी से हिसाब किताब करता है second point has no feeling computer किसी चीज़ का एसाज नहीं होता third point never gets tight कभी भी नहीं थकता computer कभी भी नहीं थकता poor pointer does not make mistakes computer से कोई गलतिया नहीं होती fifth point cannot take discussion computer कोई फैसला नहीं ले सकता क्योंगे वो machine है अब why human being is slow in doing calculation इसान slowly सोच कर calculation कदा है इस feeling इसान को काफी चीज़ें मेहसूज होती है get tight after some times उसको कभी भी किसी चीज़ का एसाज हो सकता है make mistake इसान कहीं भी मिस्टेक गलतिया कर सकता है can take discussion कोई भी फैसला इसान कर सकता है सोच कर उसके बादे computers are available in different size मुक्तलिफ साइज में computer मौजूद है जिससे के some computer are big कुछ बड़े हैं कुछ छोटे हैं कुछ small computers है ठीक है तो desktop computer के such computer use in homes and of desktop computer घरों में उसकुलों में आफिसों में यूज किया जाते हैं university में more than there are keep on desk desktop computer table पे मोजूद होता है dice पे these work only on electric city light पे यह computer चलता है electric city के थिरू काम करता है there are also now is personal computer यह personal computer भी है desktop computer को personal computer भी का जाता है उसके बादे laptop laptop is lighter and small size then desktop computer से laptop छोटा computer होता है it looks like a brick case brick case की तरह shape होता है क्योंके full cover होता है laptop a laptop computer can be carried while traveling it can also work on battery laptop को आप कहीं भी लेकर जा सकते हैं एक मुल्क से दूसरे मुल्क भी आप सफर कर रहे हैं train में जाए रो पलेन में कार में आप लेकर सकते हैं और laptop battery पर चलता है single battery होती है तक यह दो से तीन गंटे तक चलता है ठीक है आज हमने laptop तक complete का है इंशाला आगे भी computer tablet तक पढ़ेंगे thank you है